Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing well. आज का जो हमारा Lecture है वो है short run equilibrium under perfect competition. इसमें हम डिस्कस करेंगे marginal revenue and marginal cost approach. सबसे पहले हम बात करते हैं कि शॉर्ट रन क्या है और शॉर्ट रन में एक firm कब Equilibrium पे होती है। शॉर्ट रन एक ऐसा टाइम पीरियड है जब firm का एटलीस्ट एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन फिक्स्ड होता है। फॉर एग्जांपल वो टेक्नोलॉजी या मशीनरी हो सकती है और वो अपना आउटपुट इंक्रीज़ करने के लिए सिर्फ वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन यानी कि लेबर इंक्रीज़ कर सकती है। और शॉर्ट रन में एक firm तब Equilibrium पे होती है जब वो normal profit अर्न कर रही हो, यानी कि उसकी Marginal Cost उसकी Marginal Revenue के इक्वल हो जाए। और इस पॉइंट पे जो आउटपुट आता है उसको ऑप्टिमम या Equilibrium लेवल ऑफ आउटपुट कहते हैं। आइए इस सारे फिनोमिना को हम ग्राफिकली देखते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि परफेक्ट कंपटीशन में एक firm प्राइस टेकर होती है, जिसका मतलब है कि वो मार्केट प्राइस को इन्फ्लुएंस या चेंज नहीं कर सकती, उसको जो मार्केट प्राइस होती है वही एक्सेप्ट करनी पड़ती है। इसलिए उसकी डिमांड कर्व हमेशा हॉरिजॉन्टल यानी कि परफेक्टली इलास्टिक होती है, जिसकी शेप ये है। और हम ये भी जानते हैं कि परफेक्ट कंपटीशन में price equal to A R equal to M R होता है, क्योंकि एक firm जब भी extra unit of output sell करती है तो उसको हर दफ़ा सेम प्राइस मिलती है, जो कि उसकी एवरेज रेवेन्यू और Marginal Revenue बन जाती है। शॉर्ट रन में इंडस्ट्री या मार्केट की सप्लाई कर्व नहीं होती, इसलिए Marginal Cost को ही सप्लाई कर्व कंसीडर किया जाता है, जो कि यू शेप की होती है। इसका मतलब है कि स्टार्टिंग पे जब आउटपुट इंक्रीज़ होता है तो Marginal Cost डिक्रीज़ होती है, फिर वो अपने एक मिनिमम पॉइंट पे पहुंचती है। इस पॉइंट के बाद फर्दर अगर आउटपुट इंक्रीज़ किया जाए तो Marginal Cost इंक्रीज़ होना शुरू हो जाती है। यहाँ पे देखा जाए तो Marginal Cost curve MR curve को टू पॉइंट्स पे कट करके जा रही है। सपोज़ एक पॉइंट ई है, इसको आप आउटपुट लेवल कहते हैं क्यू है, और एक पॉइंट ई वन से कट कर रही है और यहाँ पे जो आउटपुट लेवल है उसको आप क्यू वन कह दें। इन दोनों पॉइंट्स पे देखें तो MC equal to MR आ रहे हैं। अब हम थ्री कंडीशंस को डिस्कस करेंगे ताकि हमें Equilibrium लेवल ऑफ आउटपुट मिल जाए या वो पॉइंट मिल जाए जहाँ पे एक firm Equilibrium पे होगी। फर्स्ट पॉइंट है MC greater than MR। ये वो कंडीशन है जहाँ पे एक firm को loss आ रहा है। सो, इस पॉइंट पे firm को प्रोडक्शन करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि इस पॉइंट पे firm हमेशा loss पे होगी। ग्राफिकली हम देखें तो ई पॉइंट से पीछे जितना एरिया है यहाँ पे MC कर्व अबव है और MR कर्व बिलो है, और ये सारे का सारा एरिया है जहाँ पे MC greater than MR आ रहा है। इसका मतलब firm के लिए इस एरिया में प्रोडक्शन करना फिजिबल नहीं है। सेकेंडली, अगर हम E1 के राइट साइड पे देखें तो यहाँ पे भी MC ग्रेटर है और MR कम है। इस एरिया में भी firm के लिए प्रोडक्शन करना फिजिबल नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि Q1 से बियॉन्ड अगर एक firm प्रोडक्शन करती है तो उसको loss फिर से आएगा, क्योंकि इस पॉइंट के बाद भी firm की Marginal Cost जो है वो इंक्रीज़ हो रही है। अब हम देखते हैं सेकंड एरिया, वो है MC less than MR। Graph में अगर हम देखें तो MC less than MR वाला एरिया ये है। इसका मतलब ये वाला सारा एरिया एक firm के लिए फिजिबल एरिया है जिसमें वो प्रोडक्शन कर सकती है। एक firm को Q1 और Q के इन बिटवीन प्रोडक्शन जब वो करेगी तो उसको profits आएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जो ये एरिया है, ये सारे का सारा एरिया, इस एरिया में एक firm को profits आ सकते हैं। लेकिन हमने वो पॉइंट सर्च करना है जहाँ पे एक firm Equilibrium पे है। हमने पहले डिस्कस किया था कि एक firm उस वक्त Equilibrium पे होगी जब MC equal to MR होगा। हम जब ग्राफ में देखते हैं तो दो पॉइंट्स ऐसे आ रहे हैं जहां पे MC equal to MR है। एक पॉइंट है E, यहाँ पे भी MC equal to MR है, और एक पॉइंट है E1, यहाँ पे भी MC equal to MR है। लेकिन ये दोनों पॉइंट्स Equilibrium पॉइंट्स नहीं हैं। इसका मतलब ये हुआ कि MC equal to MR एक firm के Equilibrium के लिए नेसेसरी कंडीशन तो है, लेकिन ये सफिशिएंट कंडीशन नहीं है। E पे अगर हम देखें तो जो आउटपुट लेवल है वो E1 से कम है। सेकेंडली, इस पॉइंट के बाद अगर firm फर्दर आउटपुट प्रोड्यूस करे तो यहाँ पे देखें तो इसकी Marginal Cost अभी डिक्रीज़ हो रही है, जो कि इंडिकेट कर रही है कि firm के पास अभी कैपेसिटी है कि वो फर्दर आउटपुट प्रोड्यूस कर सके। E1 पे आएँ तो इस पॉइंट के बाद अगर firm फर्दर आउटपुट प्रोड्यूस करती है तो उसको क्या होगा, उसको loss आएगा, क्योंकि इस पॉइंट के बाद Marginal Cost इंक्रीज हो रही है, जो इंडिकेट करता है कि इसके बाद firm के पास फर्दर आउटपुट इंक्रीज करने की कैपेसिटी नहीं है। जिसका मतलब ये हुआ कि ई एक firm का Equilibrium लेवल ऑफ आउटपुट नहीं है, क्योंकि इसके बाद अभी Marginal Cost डिक्रीज हो रही है, लेकिन ई वन के बाद Marginal Cost इंक्रीज हो रही है। सो firm का Equilibrium लेवल वहाँ पे होगा जहाँ पे M C equal to M R होगा, और उस पॉइंट के बाद क्या होगा, अगर firm फर्दर आउटपुट इंक्रीज करती है तो उसका Marginal Cost इंक्रीज हो रहा होगा। ये था हमारा आज का Lecture. अगर आपको Lecture पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, और ताकि आपको मेरे आने वाले लेक्चर्स टाइम पे मिल सके।